तो दोस्तों, राजस्थान में कक्षा पांचवी, आठवीं बोर्ड परीक्षा 2022 के सत्रांक को लेके एक नया अपडेट आया है और अपडेट सत्रांक के प्रिंट को लेके आया है। अब आप कक्षा पांचवी और आठवीं के स्टूडेंट के सत्रांक है उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कैसे आपको प्रिंट लेना है और प्रिंट लेने के बाद आपको किन किन बातों को ध्यान में रखना है, डिटेल के साथ पूरी जानकारी बताऊंगा, मेरे साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURUJI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज मैंने सोचा क्यों ना डायरेक्टली पीसी की स्क्रीन पे ये जानकारी है वो दी जाए, क्योंकि पहले फेस कैम बनाए फिर स्क्रीन बनाए तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है। तो मैं डायरेक्टली पीसी की स्क्रीन पे आ चुका हूं और काफ़ी दिनों से हमारे स्कूल साथियों के सामने समस्या चल रही थी कि आखिरकार कक्षा पांचवी और आठवीं बोर्ड परीक्षा 2022 का जो सत्रांक है वो ना तो प्रिंट हो रहा है और ना ही फाइनल लॉक हो रहा है। तो इसको लेके अपडेट आ गया है, अब आप सत्रांक है वो प्रिंट कर सकते हैं। अब आप प्रिंट कैसे करोगे वो आपको बता देता हूं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको शाला दर्पण की ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है और ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे दिखाई देता है। और यहाँ पे देखिए एक मेनू आपको नजर आएगा, यहाँ पे कक्षा आठवीं का मेनू आपको या मॉड्यूल है वो नजर आएगा। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस तरह से एक नया पेज है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन है वो अवेलेबल होंगे, एक ऑफिस आ रहा है और दूसरा स्कूल या फिर एग्जाम सेंटर लॉगिन है। तो आपको स्कूल या फिर एग्जाम सेंटर लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपने स्कूल की आईडी और पासवर्ड लगा के लॉगिन है वो कर लेना है। लॉगिन करने के बाद इस तरह से एक पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए लेफ्ट साइड में आपको ये थ्री लाइन है, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे देखिए आपको काफी सारे ऑप्शन है वो नजर आएंगे। अब आपको यहाँ पे सेशनल मार्क एंट्री वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। और जैसे इस पे आप यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो आपको यहाँ से सेशन है वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से क्लास है वो आपको सिलेक्ट करनी है कि कौन सी क्लास के जो सत्रांक उनका प्रिंट आप लेना चाहते हो, इस पर आपको क्लिक करना है। और इसके बाद आपको यहाँ पे सब्जेक्ट है वो सिलेक्ट कर लेना है और फिर आपको गो पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप यहाँ पे गो पे क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए संबंधित स्टूडेंट की लिस्ट आपको यहाँ पे दिखाई देगी। अगर आपने उनके मार्क्स पहले से भर रखे हैं तो यहाँ पे आपको मार्क्स है वो आपको दिखाई देंगे। अगर आपने अभी तक मार्क्स नहीं भरे हैं तो पहले आप मार्क्स है वो सभी स्टूडेंट का भर लीजिएगा, फिर आपको पर स्टूडेंट के आगे सेव का ऑप्शन नजर आएगा। इसी सेव वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो सभी स्टूडेंट की इसी तरह से प्रोसेस रहती है, चाहे वो कक्षा पांचवी का स्टूडेंट हो या फिर वो कक्षा आठवीं का हो। अब यहाँ पे एक छोटी सी जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए फिलहाल सेशनल मार्क भरने की जो लास्ट डेट है वो विभाग के द्वारा बढ़ा दी गई है और ये डेट बढ़ा के 30 अप्रैल 2022 कर दी है। और इसके बारे में मैंने लास्ट वीडियो में भी जानकारी है वो दी थी। अब यहाँ पे स्टूडेंट के सत्रांक को प्रिंट लेने के लिए देखिए दोस्तों यहाँ पे ऊपर आपको एक प्रिंटर का ऑप्शन है वो नजर आएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं।
इस पर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और जैसे आप यहाँ इस पे क्लिक करोगे तो आपके सामने देखिए प्रिंट आ जाएगा। यहाँ से आपको इसको पीडीएफ फाइल में वो सेव कर लेना अपने पीसी के अंदर। तो चलिए मैं इसको सेव है वो कर लेता हूँ। सेव करने के बाद देखिए इस तरह से आपके सामने है वो सत्रांक की पीडीएफ फाइल है वो सेव हो जाएगी। और यहाँ पे देखिए संबंधित कक्षा का नाम आपको दिखाई देगा, सब्जेक्ट है वो आपको यहाँ पे दिखाई देगा, स्टूडेंट के रोल नंबर है, उसका नाम है वो आपको दिखाई देंगे और उसके सत्रांक आपको नजर आएंगे। हालांकि दोस्तों मेरे केस में केवल एक ही स्टूडेंट की लिस्ट आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, जिसमें देखिए डेमो डेमो लिखा रहा है, क्योंकि ये डेमो पोर्टल है और आपके लिए मैं डेमो वीडियो बना रहा हूं, तो इसको देख के आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। और इसी तरह से आपको कक्षा आठवीं के जो स्टूडेंट है यहाँ से आपको सब्जेक्ट है वो सिलेक्ट कर लेना है, गो पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से फिर आपको प्रिंट है वो कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे जो लिस्ट है वो बिल्कुल खाली आ रही है, आप यहाँ पे देख सकते हो, क्योंकि हमने यहाँ पे कक्षा आठवीं के स्टूडेंट का कोई भी मार्क्स है वो फिल नहीं किया। अब दोस्तों आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा, देखिए यहाँ पे आपको हर एक सब्जेक्ट है वो बार बार सेलेक्ट करना पड़ेगा और बार बार इनका है आपको प्रिंट आउट लेना पड़ेगा। जितने सब्जेक्ट हैं उसी हिसाब से उतने ही आपको पीडीएफ फाइल के अंदर इसकी एक कॉपी है, सॉफ्ट कॉपी है, आपको सेव कर लेनी है और एक हार्ड कॉपी है वो अपने रिकॉर्ड के लिए रख सकते हैं। और फिलहाल सत्रांक है आपको कहीं पर भी वो नहीं भेजने। अब काफी सारे दोस्तों का ये भी सवाल होगा कि यहाँ पे लॉक का तो ऑप्शन नहीं आ रखा है, तो दोस्तों फिलहाल ये भी समस्या चल रही है। तो देखिए लॉक वाला तो फिलहाल ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, लेकिन इस तरह से आप प्रिंट है वो कर सकते हैं। जैसे इसके बारे में आगे कोई नया अपडेट आएगा तो उसके बारे में मैं आपको जरूर जानकारी दूंगा। अगर वीडियो और जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पर पहली बार आए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन है उसे भी दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन है उसे भी ऑन कर लेना, ताकि इसी प्रकार से नई नई वीडियो की जानकारी वो आपको मिलती रहे। और दोस्तों चलते चलते एक और जानकारी आपको यहाँ पे देना चाहूंगा। देखिए यदि आपने अभी तक हमें दूसरे सोशल मीडिया पे फॉलो नहीं किया है तो ट्विटर या फिर Facebook Page पे विजिट करके आप हमें फॉलो कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर भी मैं शिक्षा जगत से जुड़ी नई नई जानकारी है वो आपके लिए उपलब्ध है, वो करवाता रहता हूँ। तो सोशल मीडिया पे मुझे फॉलो कर लीजिए। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।